जय माता दी, welcome to my channel. आज की वीडियो में आपको बताऊंगी लौंग और कपूर से आरती करने का क्या फ़ायदा होता है। प्रत्येक देवताओं की आरती अलग अलग की जाती है। जैसे हमारे शनिदेव भगवान हैं तो उनकी हम सरसों के तेल से आरती करते हैं, लेकिन लौंग और कपूर की आरती आप प्रत्येक देवता, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता, शनिदेव भगवान, हनुमान जी, माता रानी, किस भोले बाबा, सबकी पूजा आप लौंग और कपूर से कर सकते हैं। लौंग आपको फूल वाली लेनी है जिसमें फूल बना होता है आगे, और कपूर ले लीजिए। कपूर आप चाहें तो देसी ले लें, भीमसेनी कपूर जो होता है, या आप टिक्की वाला मार्केट में डिब्बी के अंदर मिलता है, पाउच के अंदर, वो भी ले सकते हैं। और ये दोनों चीज़ ऐसी हैं कि ज़्यादा ताम झाम की ज़रूरत नहीं है। आप अपने ऑफिस में, जो भी आपका कहीं आपका व्यवसाय है, ऑफिस है, आपका कोई बुटीक है, ट्यूशन सेंटर है, पार्लर है, आप ये जो भी है मतलब आप अपने घर में इस तरह से बहुत आसानी तरीके से भगवान की आरती कर सकते हैं। पूजा की कमी को दूर करने के लिए जो भी कमी रह जाती है आरती की जाती है, और बिना आरती के पूजा अधूरी मानी जाती है। जो बैचलर हैं, बाहर रहते हैं, वो आसानी से इस तरह से पूजा कर सकते हैं। और कपूर का धुआं नेगेटिव को ढूंढता है और वातावरण में फैलकर ब्रह्मांडीय शक्तियों के हमें जोड़ता है। कपूर की आरती मिट्टी के दिए में या पान के पत्ते के ऊपर शक्कर, बतासा, चावल रखकर कपूर लौंग रखकर की जाती है। मिट्टी का दीपक लेकर उसमें आप कपूर रखें, दो लौंग रखें और हाथ में रखकर अपनी मनोकामना बोलें, दीपक में रखकर आप जला दें तो इससे, और अपने घर में घुमाएं, भगवान के सामने घुमा दें तो आपकी सब मनोकामना पूरी हो जाती हैं। आरती को पूरे घर में घुमाने से सारी बाधाएं खत्म हो जाती हैं। लौंग कपूर की आरती के बाद बची राख का टीका जो होता है ना, बची हुई राख से आप टीका लगाना लगाएंगे तो आपकी जो शत्रु हैं उनका नाश होता है। पान का पत्ता मैं आपको जलाना चाहिए, आम का पत्ता है, मेरे पास पान का पत्ता नहीं था तो मैं आपको ये दिखा रही हूँ। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं जल्दी जल्दी आपको बता रही हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सभी कुछ लिख दूँगी, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको दिखा रही हूँ करके पूजा आरती आपको मैं करके दिखा रही हूँ। आप ये आरती जो होती है चार बार चरणों में, दो बार नाभि के सामने और एक बार मुख के सामने, भगवान के देवता के सामने सात बार घुमानी चाहिए। इस तरह से चौदह बार आरती को घुमाया जाता है। ये लौंग और कपूर की जो आरती होती है सब प्रथम विष्णु भगवान ने भोले भगवान की, भोलेनाथ की शादी में गाई थी। कर कर्पूरी गौरम करुणावतारम संसारी सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। इस आरती को कपूर को जलाकर आपको गानी चाहिए, आपकी पूजा संपूर्ण मानी जाती है। हमारे हिंदू रीति रिवाजों में इसका बहुत ही महत्व है। दीपक में लौंग जलाने से आपकी किस्मत चमकने लगती है। अधिकतर लोग घी के दिए से आरती करते हैं। लाल बत्ती या लौंग, जो लाल बत्ती वाला यानी कलावे का जो घी का दिया होता है, या लौंग कपूर से आरती करनी चाहिए। तो लौंग और कपूर से आरती करना बहुत ही सरल होता है। वैसे हम अग्यारी देते हैं माता रानी की या किसी भी देवता की तो उसमें लौंग चढ़ाते हैं, लेकिन आरती में भी अगर आप लौंग ज़रूर डालते हैं कपूर के ऊपर तो आपके घर में नेगेटिव एनर्जी दूर हो जाती है। लौंग से माता लक्ष्मी की को प्रसन्नता होती है और लौंग कपूर की आरती के बाद आपके घर में जो वातावरण है वो बहुत ही शुद्ध हो जाता है।
आपका अटका हुआ धन वापस मिल जाता है, गरीबी से आपको, आप धनवान बन जाते हैं, आपका जो भी पैसा हाथ में नहीं टिकता था वह टिकने लगता है, मतलब खर्चे कम हो जाते हैं, अनावश्यक खर्चे समाप्त हो जाते हैं और घर का वास्तु दोष दूर हो जाता है, पति पत्नी परिवार में जो कड़वाहट होती है वो दूर हो जाती है। तो मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे रही हूँ, कपूर जलाकर मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको आरती किस तरह से करनी है। आरती करने के बाद तीन बार उसके ऊपर जल को घुमा देना चाहिए। बहुत लोगों को ये चीज़ पता भी होगी, लेकिन जो हमारे नए सब्सक्राइबर हैं या नए लोग हैं, नए बच्चे हैं जिनको नहीं पता है, मैं उनको ये जानकारी दे रही हूँ। और जो हमारे बहन भाई इस तरह से आरती करते हैं वो कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि वो लौंग और कपूर से इस तरह से आरती करते हैं। जय माता दी लिखें, बताएं, तो इससे हमारे जो और सब्सक्राइबर होते हैं, हमारे और जो बहन भाई होते हैं ना, उनको भी मोटिवेशन मिलता है। तो मैंने आपको आरती करके दिखाई है कि आप लौंग और कपूर से किस तरह से आरती करेंगे। वीडियो मतलब इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं आपको शॉर्टकट में दिखा रही हूँ। और बाकी मैंने हवन कैसे करते हैं, आरती कैसे करते हैं, पूजा कैसे करते हैं, वो सब वीडियो मैंने अपने चैनल पर दी हुई है। आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको अच्छी अच्छी जानकारी मिलेगी। जब आप ये लौंग और कपूर होता है ना, उसको अपने हाथ में रखकर अपनी मनोकामना को बोलें और उसके बाद आरती करें, पूरे घर में घुमा दें, तो आपके घर का जो वातावरण शुद्ध हो जाता है, वास्तु दोष दूर हो जाता है, घर में लक्ष्मी माता की कृपा होती है। पूरे घर में घुमा दें, तुलसा जी के अगर गमला है तो वहाँ भी घुमाएं, मंदिर में घुमाएं, पूरे घर में घुमाएं। तो इस तरह से जब आपकी धूप बत्ती के अंदर रखा हुआ कपूर लौंग जल जाता है तो उसके ऊपर आप चाहें तो थोड़ा सा लोबान डाल दें। वो जो लोबान वाला जो धुआं होता है, जब उसकी धुनी होती है घर में घुमाते हैं ना, तो घर का वातावरण शुद्ध हो जाता है और आपके पास ना देवीय शक्तियाँ आने लगती हैं, यानी कि आपका मन पूजा में लगने लगता है। बहुत से बहन भाई कहते हैं ना पूजा में मन नहीं लगता, आपका पूजा, और ये बहुत ही शॉर्टकट तरीका है, यानी जो बहन भाई बिजी रहते हैं, टाइम नहीं निकाल पाते हैं, तो वो इस तरह से पूजा करके अपनी पूजा की कमियों को दूर कर सकते हैं और भगवान से जुड़ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। जय माता दी लिखना ना भूलें कमेंट्स बॉक्स में।